Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आप ये देख रहे हैं चना दाल चाट और ये चाट है बहुत ही टेस्टी बनी है और जितनी ये देखने में अच्छी लग रही है उतनी ही कहीं ज़्यादा खाने में भी अच्छी है फ्रेंड्स ये। सो फ्रेंड्स, इसे कैसे बनाते हैं फटाफट से स्टार्ट करते हैं रेसिपी। ये मैं मैंने चना की दाल ली है और इसको डेढ़ घंटे पहले पानी में भिगो के रख दिया मैंने। अच्छे से फूल गई है ये। मैं हाथ से ऐसे काट रही हूँ इसको तो आसानी से कट पा रही है। दाल को अच्छे से साफ़ करके और धो के फुला देना चाहिए। गैस पर मैंने कुकर रख दिया है। कुकर में ऑयल ऐड करेंगे। Two tablespoon oil, one teaspoon जीरा, टू पिंच हींग। अच्छे से भुन गए हैं ये। प्याज ऐड करेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। मैंने कुछ ग्रीन चिल्ली रफली चॉप्ड की हैं, वो भी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप कम तीखा खाना पसंद करते हैं तो कम डालें, अपनी पसंद के अकॉर्डिंग चिली ऐड करें। रफली चॉप्ड टमाटोज़ अच्छे से मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को और कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे, हल्दी पाउडर, धनिया powder, red chilli powder, taste के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और मसाले को अच्छे से भूनेंगे। मसाला अच्छे से भुन गया है, ऑयल छोड़ दिया है मसाले ने। दाल ऐड कर देते हैं। दाल को अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मसाला अच्छे से मिक्स हो सके। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, आधा कप, और कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। कुकर बंद कर दिया है। इसमें चार, तीन से चार सीटी लगानी है हमें और गैस ऑफ कर देंगे जब तीन से चार सीटी हो जाएंगी। प्रेशर निकल गया है इसका, चेक करेंगे तो ये देखिए हमारी ये चाट बनके तैयार है एकदम। बारीक कटा हुआ धनिया और चंकी चाट मसाला ऐड करेंगे इसमें। चंकी चाट मसाले से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स, तो इसे आप ज़रूर ऐड करें। अच्छे से मिक्स हो गई हमारी चाट बनकर के तैयार है सर्व करने के लिए। सो फ्रेंड्स, आप भी ये बनाइए, खाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे चैनल पर कमेंट बॉक्स में मुझसे शेयर कीजिए। अगर इस रेसिपी से जुड़ा कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप मेरे चैनल पर मुझसे कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं, उसका आंसर आपको ज़रूर मिलेगा। इसे बनाना बेहद आसान है फ्रेंड्स, तो आप भी बनाइए ज़रूर, एक बार ट्राई कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के मेरे लिए मेरे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब करें। साथ में एक बेल आइकन का बटन होता है, उसको प्रेस करें ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो आने वाला आप तक पहुंच सके और आप उसका फ़ायदा उठा सकें। Thank you.